तो पूरे एक साल बाद यहाँ पे रेडमी ने लॉन्च कर दिया है redmi buds 5 और इसे मैंने खरीद लिया है अमेज़न से पूरे तीन हज़ार रुपए का। चलिए जल्दी से इसे खोल लेते हैं और यहाँ पे बता दूं, यहाँ पे ना इस वाले रेडमी बड्स के साथ काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट्स किए गए हैं पिछले वाले के कंपैरिजन में। ये है redmi buds 5 का बॉक्स। पैकेजिंग इस बार काफ़ी ज़्यादा मिनिमल रखा गया है। बॉक्स खोलते ही सबसे पहले आपको यहाँ पे ईयरबड्स रखा हुआ मिल जाएगा। ईयरबड्स को बाहर निकाल लेते हैं। साथ में यहाँ पे एक्स्ट्रा ईयर टिप्स दिया गया है अलग अलग साइजेस का, और साथ में मिलता है एक यूएसबी टाइप सी केबल चार्जिंग के लिए और काफी सारा पेपर वर्क जहां पे इनके एप्लीकेशन के बारे में भी लिखा है जिसका नाम है Xiaomi earbuds। इसे इंस्टॉल करके देखेंगे किस तरीके का एप्लीकेशन निकल के आता है। तो ये है Redmi के बड्स 5। ये तीन हजार रुपए के वैसे अभी मिल रहे हैं, लेकिन इसका प्राइस काफी जल्दी इंक्रीज होने वाला है। तो ये है Redmi का बड्स 5, देख सकते हैं क्लोजअप बहुत ही बढ़िया लगता है यहाँ पे देखने में। डिजाइन इस बार काफी ज्यादा इंप्रूव करा है Redmi ने। साथ में यहाँ पे ऊपर का जो Redmi का ये ब्रांडिंग है बहुत ज्यादा प्रीमियम लग रहा है। नीचे की तरफ एक छोटा सा एलईडी इंडिकेटर है इस वाले जगह पे, जहां पे आपको देखने को मिल जाएगा इसका, ये देखिए, ये देखिए एलईडी इंडिकेटर है। साथ में यहाँ पे जो है एक टाइप सी पोर्ट है चार्जिंग के लिए। साथ में पीछे की तरफ ऐसे कुछ भी नहीं है। अंदर की तरफ आपको बर्ड्स रखे हुए मिल जाएंगे। साथ में बर्ड्स का डिजाइन भी इस बार काफी ज्यादा खूबसूरत और काफी ज्यादा अलग और हटके लग रहा है यार। यहाँ पे अंदर की तरफ भी एक छोटा सा एलईडी दिया गया है जो कि काफी बेहतरीन सा एक डिजाइन लुक है। इन ईयरबड्स को पहन करके देखते हैं। ओके, तो कंफर्टेबल है यार काफी ज्यादा, काफी अच्छे तरीके से आप इन्हें काफी घंटों तक पहन सकते हैं। डेफिनेटली इन्हें आप पहन करके जिम भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत ही ज्यादा टाइट फिटिंग के साथ आ जाते हैं। लेकिन इनको केस में रखने का जो तरीका है ना वो मुझे उतना पसंद नहीं आया। आप यहाँ पे नॉर्मली इसे केस में इस तरीके से रख दोगे, ये देखिए, तो ये ना यहाँ पे जगह में ढंग से बैठता नहीं है, इसको ऐसे उल्टा टेढ़ा करके ऐसे रखना पड़ता है तब जा करके ये जगह पे बैठता है। बाकी ओवरऑल डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया है। तीन हजार रुपए के हिसाब से काफी तगड़ा बिल्ड क्वालिटी है। और कनेक्टिविटी के मामले में इसमें आपको ब्लूटूथ 5.3 मिल जाता है और इसे Phone के साथ कनेक्ट करना काफी ईजी है। सिंपली आपका Phone का ब्लूटूथ ऑन करना है, यहाँ पे ढक्कन ओपन करना है और यहाँ पे आपको गूगल फास्ट पेयरिंग का पॉपअप दिख जाना चाहिए। कनेक्ट पर टैप करते हैं, यहाँ पे आपका जो ईयरबड्स है वो इस तरीके से पेयर हो जाएगा और यहाँ पे आपको दिख जाएगा आपके ब्लूटूथ वाले सेक्शन में। यहाँ पे हम चलते हैं इन्फो के अंदर, तो यहाँ पे आपको मीडिया ऑडियो के अंदर स्टैंडर्ड एसबीसी कोडेक और एचडी ऑडियो कोडेक मतलब एएसी ऑडियो कोडेक भी मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे सेटिंग्स में आकर के चेंज करना है, एएसी ऑडियो कोडेक ऑन कर लेना है। और इन ईयरबड्स को ना आप यहाँ पे जिम में भी पहनकर जा सकते हैं क्योंकि इनमें आपको I P fifty four की रेटिंग मिल जाती है और साथ ही में इनमें आपको डुअल पेयरिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है, जहां पे आप दो स्मार्टफोन एक ही साथ कनेक्ट कर सकते हैं इन वाले ईयरबड्स के साथ। और साथ ही में यहाँ पे आप चाहते हैं तो एक लैपटॉप और एक स्मार्टफोन भी कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन देख लेते हैं डुअल पेयरिंग आपको किस तरीके से यूज करना है और यहाँ पे किस तरीके से ये ऑन होता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ईयरबड्स को कर लेना है, इस तरीके से खोलना है और यहाँ पे आपको जो पहला डिवाइस है वो यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो पहला डिवाइस है वो कनेक्ट हो चुका है। मुझे यहाँ पे बैटरी परसेंटेज शो हो गया है। तो यहाँ पे जो है आपको इसके बाद जाना है इसके एप्लीकेशन के अंदर और यहाँ पे आपको डुअल कनेक्शन ऑन कर लेना है। इसका जो एप्लीकेशन मैंने आपको बताया Xiaomi earbuds, इसके अंदर एडिशनल सेटिंग के अंदर डुअल कनेक्शन ऑन कर लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है अपने ब्लूटूथ सेटिंग के अंदर, पहले वाले Phone में यहाँ पे जाना है सेटिंग्स के अंदर और इसे कर लेना है डिस्कनेक्ट। डिस्कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो है ईयरबड्स में ना इधर साइड में आपको एक रीसेट बटन दिया गया है, इस बटन को आपको करना है क्लिक। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे ये ईयरबड्स दूसरे वाले फोन में देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे मैं कनेक्ट कर लूंगा और यहाँ पे देख सकते हैं ये वाले Redmi Buds 5 connect हो चुके हैं। अब यहाँ पे मुझे पहले वाले डिवाइस पे फिर से जाना है और यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो है डुअल पेयरिंग आपका काम करता है। देख सकते हैं यहाँ पे दोनों ही स्मार्टफोन्स में ये जो है कनेक्ट हो चुका है। पहले वाले फोन के साथ भी कनेक्ट हो गया है, हमारे दूसरे वाले फोन के साथ भी कनेक्ट हो गया है। आप यहाँ पे दो फोन यूज कर सकते हैं या फिर एक लैपटॉप और एक स्मार्टफोन यूज कर सकते हैं डुअल पेयरिंग के अंदर। बात करें बैटरी बैकअप और चार्जिंग की, तो सबसे पहले बैटरी कैपेसिटी देख लेते हैं। केस में आपको मिलता है फोर एटी एम एच बैटरी और ईयरबड्स में मिलता है फिफ्टी फोर एम एच बैटरी। और रेडमी ने यहाँ पे 38 आवर्स का प्लेबैक टाइम क्लेम किया हुआ है। मैंने इसको जितना भी अभी यूज करा एक घंटे में, मुझे यहाँ पे समझ में आया कि इसकी बैटरी बैकअप आराम से एक से लेकर डेढ़ दिन तक चल जाएगा। और अगर आप ए एन सी ऑन रखते हैं तो शायद एक दिन का ही बैटरी बैकअप मिले। लेकिन अगर आप एकदम ही हैवी यूजर नहीं है, एकदम ही नॉर्मल यूजर है जहां पे दिन में एक दो घंटा यूज करते हैं, तो शायद यहाँ पे आराम से ये दो से तीन दिन तो चल ही जाएंगे ए एन सी ऑन करके भी। लेकिन साथ में इसमें आपको फास्ट चार्जिंग भी मिल जाता है। तो आप अगर इसे दस मिनट चार्ज करते हैं तो आपको चार घंटे की बैटरी बैकअप देखने को मिलेगी। लेकिन बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज की, जो कि है यहाँ पे इसका माइक क्वालिटी। इसमें जो है बताया गया है कि डुअल माइक्स दिया गया है, वो भी एआई डुअल माइक्स। तो देखते हैं किस तरीके से इसके माइक्रोफोन्स काम करते हैं घर के अंदर और घर के बाहर।
तो अभी भी जो आवाज़ है वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है रेडमी के बड्स 5 में। यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे की तरफ ट्रैफिक कितना ज़्यादा है, यहाँ पे जो है हॉर्न वगैरह की आवाज़ आपको आई रही होगी। तो ये था एक आउटडोर टेस्टिंग Redmi Buds 5 का। यहाँ पे देख सकते हैं ट्रैफिक अच्छा खासा है पीछे की तरफ, आप यहाँ पे सुन करके डिसाइड कर सकते हैं।
साथ ही में इनका जो एप्लीकेशन है Xiaomi earbuds, इसे भी मैंने इंस्टॉल कर लिया है। चलिए देखते हैं इस एप्लीकेशन में क्या-क्या मिल जाता है। एप्लीकेशन ओपन करते ही आपको यहाँ पे भर भर के टर्म्स एंड कंडीशंस देखने को मिल जाते हैं। साथ में इनका खुद का प्राइवेसी पॉलिसी भी है, तो अगर आप इन्हें एग्री नहीं करोगे तो आपको एप्लीकेशन के अंदर घुसने नहीं दिया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज आपको तीनों ही चीज़ का देखने को मिल जाता है, दोनों ईयरबड्स का और केस का। और उसके बाद आपको यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी मोड, नॉइस कैंसिलेशन और नॉइस कैंसिलेशन को ऑफ करने का यहाँ पे टॉगल दिया है। साथ ही में यहाँ पे जेस्चर कंट्रोल्स को यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं, मतलब इसके टच कंट्रोल्स को आप कस्टमाइज कर सकते हैं। ये जो ईयरबड्स में है ना आपको टच कंट्रोल्स मिलता है, इन टच कंट्रोल्स को आप कस्टमाइज कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे ऑडियो इफेक्ट्स दिया गया है। ऑडियो इफेक्ट्स के अंदर यहाँ पे ऑडियो बैलेंस दिया गया है। यहाँ पे ईयरबड्स को आपको पहले कानों में लगा लेना है और उसके बाद ही यहाँ पे ये जो है ये ऑन होता है। देख सकते हैं यहाँ पे अभी स्टैंडर्ड पे है, एनहांस ट्रेबल, एनहांस बेस और एनहांस वॉइस पे आप यहाँ पे रख सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से आपको स्टैंडर्ड पे ही रखना चाहिए बेस्ट साउंड क्वालिटी के लिए, मतलब बैलेंस साउंड क्वालिटी के लिए। साथ में यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला टॉगल आ चुका है जहाँ पे आपको डीप, बैलेंस्ड और लाइट के बीच में जो है फ़र्क देखने को मिलेगा। मुझे लगता है आपको यहाँ पे बैलेंस पे ही रखना चाहिए जहाँ पे आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी मिलेगी।
साथ में यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाते हैं, यहाँ पे आपको in ear detection on off करने का मौका मिल जाता है और साथ ही में यहाँ पे आपको ईयर टिप फिट टेस्ट और डुअल कनेक्शन का सपोर्ट मिलता है। डुअल कनेक्शन का आपको मैं बता दूंगा किस तरीके से काम करता है। टेक कॉल्स ऑटोमेटिकली, तो यहाँ पे आप इसे ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे कॉल आते ही तुरंत ये जो है रिसीव कर लेगा, ये चीज आप यहाँ पे ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे find your earphones, firmware update, about device, ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं। तो एप्लीकेशन बहुत ही बढ़िया यहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया है रेडमी के तरफ से। लेकिन बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज की, जो कि इसकी साउंड क्वालिटी, मैंने इसको पिछले एक घंटे से यूज करा, लेकिन इसमें आपको सबसे पहले बता दूं 12.4 mm के ड्राइवर्स मिल जाते हैं और इसे एक घंटे यूज करने के बाद मेरा जो एक्सपीरियंस है वो यहाँ पे तीन हजार रुपए के हिसाब से काफी अच्छा है। साउंड क्वालिटी अच्छी है, लेकिन रियलमी को बीट नहीं ये कर पा रहा अभी भी। इसमें जो है बेस पूरा भर भर के दिया गया है और अगर आप इसको स्टैंडर्ड मोड पे रखते हैं एप्लीकेशन के अंदर तो आपको यहाँ पे जो है अच्छा खासा परफॉर्मेंस मिल जाएगा, क्लैरिटी अच्छी मिल जाएगी। लेकिन है ना एक थोड़ा सा अजीब सा साउंड क्वालिटी, थोड़ा सा हॉलो सा साउंड क्वालिटी सुनने को मिलता है, ऐसा लगता है कहीं दूर से कोई कुछ बोल रहा है। तो इस तरीके की साउंड क्वालिटी यहाँ पे हल्की सी सुनने को मिलती है इस वाले ईयरबड के साथ। और थोड़ा सा मुझे यहाँ पे साउंड स्टेजिंग में दिक्कत लगी है इस वाले ईयरबड के साथ। यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंट है ना वो उतना अच्छे तरीके से सेपरेट नहीं कर पाता है, क्लैरिटी के मामले में थोड़ा और अच्छा हो सकता था। यहाँ पे जो है बेस की तरफ थोड़ा सा ज्यादा ही झुकाव है इसका, थोड़ा सा ज्यादा ही बेस की तरफ ये वाले ईयरबड्स जा रहे हैं। अगर आप एक बेस लवर है तो आपको ये वाले ईयरबड्स डेफिनेटली पसंद आएंगे, लेकिन अगर आपको क्लैरिटी चाहिए और साथ में बेस चाहिए, जैसे कि बैलेंस साउंड क्वालिटी होता है, तो ये बिल्कुल भी बैलेंस साउंड क्वालिटी के साथ तो नहीं आता। तो ओवरऑल साउंड क्वालिटी अच्छी है, लेकिन रियलमी को अभी तक ये बीट नहीं कर पाता। यहाँ तक कि यहाँ पे CMF Buds Pro का जो साउंड क्वालिटी है ना वो भी इससे थोड़ा सा ज्यादा बेटर लगा मुझे। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसे कंपेयर करूं CMF Buds Pro के साथ तो नीचे यहाँ पे कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे बता सकते हैं। तो ओवरऑल ये जो ईयरबड्स है मुझे प्राइस के हिसाब से काफी अच्छे लगे, लेकिन यार इसमें काफी मेजर मेजर चीजें मिसिंग है। और साथ ही में इसमें आपको ANC यानी कि एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन दिया गया है, वो भी 46 डेसिबल्स का, जो कि बहुत ही बेहतरीन काम करता है। यहाँ पे आउटडोर में मुझे थोड़ा सा हल्का लगा, इंडोर में ठीक है, अच्छा काम करता है। इंडोर में एसी, फैन और कुकर की सीटी, इन सब चीजों को यहाँ पे कैंसिल आउट कर देता है, लेकिन आउटडोर्स में थोड़ा सा हल्का सा लगा मुझे इसका एएनसी का परफॉर्मेंस। और एएनसी को ऑन करते ही ना साउंड क्वालिटी यहाँ पे थोड़ा सा डिग्रेड हो जाता है, थोड़ा सा साउंड क्वालिटी कम हो जाती है, थोड़ी सी आवाज जो है ना वो दबी दबी हुई सी आने लगती है। तो ये मैंने नोटिस किया है रेडमी के बड्स 5 के साथ। तो ये था मेरा ओवरऑल फुल रिव्यू, या फिर आप कह सकते हैं एक mini review Redmi Buds 5 का। यहाँ पे मैं इन्हें उतना रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि इनसे better sound quality CMF Buds Pro या फिर रियलमी के बड्स में आ जा रहे हैं, रियलमी का T300। अगर आप चाहते हैं मैं इन्हें कंपेयर करूं यहाँ पे उन ईयरबड्स के साथ, रियलमी के साथ या फिर CMF के साथ, तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे बता सकते हैं। और साथ ही में सबसे मेजर फीचर जो है इसके साथ मिसिंग है, जो कि यहाँ पे गेमिंग मोड। इसमें आपको किसी भी तरीके का लो लेटेंसी या फिर गेमिंग मोड नहीं दिया गया, तो आप इसमें बिल्कुल भी गेमिंग करने का सोच नहीं सकते हैं। ओवरऑल मुझे लगता है कि रेडमी को यहाँ पे काफी ज्यादा काम करना है यहाँ पे अपने ईयरबड्स पे। पिछले साल भी मैंने इन्हें यही कहा था कि यार डिजाइन या फिर ये जो लुक्स है इनसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है इतना। आपके ईयरबड्स में कितने फीचर्स हैं और वो फीचर्स कितने अच्छे काम करते हैं वो मैटर करता है। लेकिन शायद रेडमी वालों को समझ में नहीं आया। रेडमी वालों ने इस साल सिर्फ ANC को ऐड करके वही सेम ईयरबड्स निकाल दिया है। मुझे इसकी साउंड क्वालिटी अभी भी उतनी कुछ खास पसंद नहीं आई है। तो ओवरऑल ये था रेडमी के ईयरबड्स का एक मिनी रिव्यू। और अगर आपको इसे बाय करना है नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।